मा बनना एक खुबसूरत एहसास है और जब भी कोई महिला मा बनने वाली होती है तो उनका खयाल बहुत जादा ही रखा जाता है और बॉलिवुड की बात करें तो नेहा धूपिया भी प्रेगनेंट है और उनका नौवा महिना चल रहा है लेकिन जहां प्रेगनेंसी में सभी और ते अपना और अपने बच्चे की दिखबाल के लिए जादातर घर में ही रहना सही समझती है तो वहीं नेहा धूपिया का अलगी अंदास नज़रा रहा है जी हा, नेहा धूपिया की प्रेगनिंसी का नौवा महीना चल रहा है लेकिन मैडम है कि पार्टी करने और घूमने फिरने में बिल्कुल भी नहीं इचकिचा रही बलकि उनका ध्यान पार्टी में जाने और इविंट अटेंड करने पर कुछ जादा ही है ऐसा कुई इविंट या शो नहीं होता जहां नेहा धूपिया नजर ना आए नेहा पार्टी तो करती हैं साथ ही अकेले भी पहुँच जाती हैं घूमने बिलकुल सही सुना आपने मा बनने जा रही नेहा बिन आपने पती या किसी करीवी के भी पार्टी करने निकल पड़ती हैं खैर जो भी हो हम तो यही कहेंगे कि नेहा आप इसी तरह हमेशा ही हसते और घूमते रहें और तंद्रूस रहें साथ ही आपका होने वाला बच्चा भी आपकी तरह खूब मस्ती खोर पैदा हो लेकिन हम एक सलाह भी देंगे कि आपका नौवा महिना चल रहा है तो आपके और आपके होने वाले बच्चे की सेहत से जादा ज़रूरी तो पार्टी नहीं है बॉलिवुड की तमाम खबरों के लिए देखते रहें हमारे चैनल को और सब्सक्राइब करना बिल्कुल जब भी कोई महिला मा बनने वाली होती है तो उनका खयाल बहुत जादा ही रखा जाता है और बॉलिवुड की बात करें तो नेहा धूपिया भी प्रेगनेंट है और उनका नौवा महिना चल रहा है लेकिन जहां प्रेगनेंसी में सभी और ते अपना और अपने बच्चे की दिखबाल के लिए जादातर घर में ही रहना सही समझती है तो वहीं नेहा धूपिया का अलगी अंदास नजरा रहा है जी हां नेहा धूपिया की प्रेगनेंसी का नौवा महिना चल रहा है लेकिन मैडम है कि पार्टी करने और घूमने फिरने में बिल्कुल भी नहीं इचकिचा रही बलकि उनका ध्यान पार्टी में जाने और इविंट अटेंड करने पर कुछ कर पड़ती हैं खैर जो भी हो हम तो यही कहेंगे कि नेहा आप इसी तरह हमेशा ही हसते और घूमते रहें और तंद्रूस रहें साथ ही आपका होने वाला बच्चा भी आपकी तरह खूब मस्ती खोर पैदा हो लेकिन हम एक सलाहा भी देंगे कि आपका नौवा महिना चल र नहीं है बॉलिवुड की तमाम खबरों के लिए देखते रहे हमारे चानल को और सब्सक्राइब करना बिल्कुल जाए